नमस्कार, मैं मृत्युंजय त्रिवेदी, Amar Ujala Rajasthan में आपका स्वागत है। पूरे विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस को जी फैक्टर यानी गुर्जरों की नाराजगी का डर सता रहा था। पूर्वी राजस्थान में गुर्जरों का प्रभाव इतना था कि पिछली बार कांग्रेस, निर्दलीय और बसपा ने मिलाकर उनतालीस में से 35 सीटों पर जीत दर्ज की थी। वहीं बीजेपी सिर्फ चार सीटों पर ही सिमट गई थी। इसकी मेन वजह सचिन पायलट थे, जिनके प्रभाव से गुर्जर वोटरों ने अपनी जाति के प्रत्याशी को छोड़कर कांग्रेस के पक्ष में वोट किया था, जिसके चलते बीजेपी के सभी नौ गुर्जर प्रत्याशी चुनाव हार गए थे। लेकिन इस बार पूर्वी राजस्थान में वोटिंग पैटर्न बदला है। कई सीटों पर वोटिंग पिछली बार से कम हुई है तो कई सीटों पर बढ़ी है। जिन सीटों पर बढ़ी है वहां गुर्जर प्रत्याशी हैं। ये संकेत है कि गुर्जर वोटरों का रुझान इस बार सिर्फ जाति की तरफ ही रहा है। जैसे करौली में गुर्जर प्रत्याशी वाली सीट पर सबसे ज्यादा पोलिंग हुई। करौली में हिंडौन, करौली, सपोटरा और टोडा भीम सीट आती हैं। इनमें करौली और सपोटरा को छोड़कर बाकी दोनों सीटों पर वोटिंग पिछले चुनाव से कम हुई है। करौली में कांग्रेस के लाखन सिंह मीना के सामने बीजेपी ने गुर्जर उम्मीदवार दर्शन सिंह को मैदान में उतारा था और इस सीट पर जिले में सबसे ज्यादा वोटिंग हुई है। इसी तरह सवाई माधोपुर की चार सीटों पर बम्पर वोटिंग हुई है। यहाँ बामनवास, गंगापुर खंडार और सवाई माधोपुर सीट है। इस जिले में गुर्जरों का खास प्रभाव है। जिले की इस सीट पर कांग्रेस विधायक दानिश अबरार के सामने बीजेपी के किरोड़ीलाल मीना है। दानिश का यहाँ के गुर्जरों में भारी विरोध है। यहाँ पिछले चुनाव के मुकाबले इस बार वोटिंग बढ़ी है। इसी तरह बामनवास, गंगापुर और खंडार में भी वोटिंग पिछली बार के मुकाबले ज्यादा हुई है। ऐसे ही धौलपुर में चार सीटें हैं। इनमें से धौलपुर, बाड़ी, बसेड़ी और राजखेड़ा शामिल है। इसमें राजखेड़ा सीट पर इस बार बम्पर वोटिंग हुई है। इसकी वजह सचिन पायलट है। यहां से विधायक रोहित बोहरा ने पायलट का साथ नहीं दिया था। गुर्जर इस बात से नाराज हैं। इनकी सीट पर सतहत्तर प्रतिशत से ज्यादा पोलिंग हुई है। राजस्थान से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Amar Ujala Rajasthan.
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।